हेलो हाज हैंनुक पढ़ेंगे ट्राइगल्स, ट्राइगल्स वे ऐसा तो एक मैथमेटिक का टॉप कि तॉपिक है, बट हम देखेंगे कि यहाँ पर सिविल इंजीनरिस के लिए, यहाँ पर ट्राइगल्स में ऐसा क्या छूपाए कि बहुत है इंपॉर्टेंट चीज बन जा हुआ है यह triangle का shape का बना हुआ है तो triangle shape में क्या होती रिजिडिटी छुपी होती है अब ही हम देखेंगे कैसी rigidity है basically triangles होते हैं वो तरह आरे actually rigid होते है actually rigid होते है ठीक है और जो दूसरे पॉलिगॉंस होते हैं स्क्वार ले लिए पेंटा गान या फिर कोई और पॉलिगॉंस ले लिए वह एक मतले हैं तो वह अभी देखते हैं कि कैसे रिजिद्टी आती है कैसे नहीं आती है तो यहां पर हमने देखा ट्राइंगल यूज हुए है फिर यह देखिए है यह एक फ यह बताता हूँ आपको बताता हूं आगे जैसे कि यह देखिए यह यह यौँहपे those कि देफ्परम भूल रहा है कि अगर आपने ऐसे कोई ट्राइंगल लिया ठीक है। और यह कह रहा है कि जो ट्राइंगल से उसको डिफ़र्म नहीं कर सकते हैं। तब तक जब तक हम उसकी length में कोई change ना है, मतलब जब तक उसकी length अगर change ना होगी, तब तक हम उसे deform नहीं कर सकते हैं, ठीक है, तो अब दी पड़ देखते हैं कि क्या होता है, क्या होता है, ठीक है, तो जैसे माली ये triangle है, ठीक है, ये मैंने एक force A लगाई है, दूसरी force B और जब तक ये joint पे force लग रही है, तो आप ये देखिए है, कि triangles deflect नहीं करें, deform नहीं करेंगा, ठीक है, या ऐसे move नहीं होगी, ऐसे move हो जाएगा, या ठीक है, या फिर ऐसे move हो जाएगा, नहीं होगा, क्योंकि इसमें axial rigidity, क्योंकि triangles कैसे stable होता है, इतनी rigidity कैसे आती है, basically, जो triangles की rigidity होती है, पूरी axial rigidity होती है, ठीक है, वो axially rigid होते है, ठीक है, अब आपको समझने वाली बात यह है, कि अब और polygons में ऐसा क्या हो रहा है, कि वो इतनी rigid नहीं है, जैसे ये square है, ये pentagon या फिर hexagon, तो उसमें ऐसा क्या हो रहा है, ठीक है, तो हम देखते हैं आग है, ठीक है, अब आपको समझ में आगा कि, triangles इतना rigid क्यों है, और others polygons इतने rigid क्यों नहीं है, अब महली जी मैंने ऐसे force लगाया, इस side से, ठीक है, तो अब कैसे, जो square हो कैसे deform होगा, अब आप खुदी imagine कर पाएंगे, कि ये ऐसा shape हो जाएका deform होके है, आप समझ रहा है, ठी मैंने यहां पे force लगाया था, यहां पे ऊपर से force लगाया था, उसकी rigidity बनी होगी थी, ठीक है, तो आप ये देख पा रहे हैं, कि जो triangles है, वो बहुत ही जादा rigid है, और जितनी भी polygons है, अब pentagon ले लो, hexagon ले लो, कुछ भी ले लो, ठीक है, वो इतने rigid नहीं हो पाते हैं तो हम ने यह देखा कि इसलिए triangles को ज़यदा use करते हैं construction work में, एतने ज़यदा क्यों use होते क्यों कि बहुत ही ज़यदा rigid होते हैं, अब 2D में तो हम triangles use कर लेते हैं, अब 3D में हम tetrahedran यूज कर लेते हैं, वो भी बहुत ही जादा रिजिड होते हैं ठीक है अब मैं हाँ आपको यह बताने वाला था कि मैंने क्या एक सेगेंड हाथ मुझे हाँ सौरी हाँ टेट्रहेडन के बारे भी बताना था तो टेट्रहेडन हमारा कैसे शेप होता है उसका ट्राइंगुल जैसा ही शेप होता है इसको मैं आपको शायद अच्छे से दिखाना पाऊं ठीक है तो यह भी बहुत ही जादा 2D में तो हमारे ट्राइंगल आप तो हमने कहा इतना जाद है तो हम हर जगा के यह यूंई यूस कर पाते है अब ट्राइंगल के साथ फिल्मिटेशन है अब जैसे मान ली कि मैंने यह कहा था हमसे पहले कि? कि यह मैंने ट्रैंगल बनाया जब तक हम इसके जॉइंट फोर्स लगा रहे हैं ठीक है तब तक वह पूरा रिजिड है अच्छे से काम कर रहा है अपना परपस पूरा कर रहा है बट जहां पर इस पर ट्रांसफर्स फोर्स लगा मेंबर्स पर इसके ठीक है तो ऐसे चीज़ इससे टाइम पर वह इतना रिजिड नहीं हो सकता है ब्सक्राइब फिर अपने अपने परपस के साबसे बहुता है बट अब यहां पर इतना अफेक्टिव नहीं रहता है इसलिए हो हर जगा नहीं यूज़ करते हैं ट्रैंग्ल सभी मोशली यूस होतें जहां पर बिज़ पर जब यहां पर आपका फोर्स कहां पर लगता है जॉइन पर ठीक है इसी लिए हम क्याएं इसी लिए सिविल इंजिनरिंग में ट्राइंगल्स इतना चाहिए ट्राइंगल्स हो जाए पर टेट्रागन हो टेट्रहेडरन हो बहुत ही ज्यादा रोल प्ले करते हैं कंसक्शन में कोई भी डिजाइनिंग होती है